Welcome to this video students. In this video we are going to solve exercise number 1.5 question number 1 and question number 2. सबसे पहले हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं। क्वेश्चन आपको दिया है classify following number as a rational और irrational. मतलब आपको यहाँ पे नीचे कुछ नंबर्स दिए होंगे और आपको बताना है कि वो रैशनल नंबर के अंदर आता है या फिर irrational नंबर के अंदर आता है। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले क्वेश्चन हम देखते हैं। सबसे फर्स्ट वाला क्वेश्चन आपको दिया है टू माइनस रूट फाइव। अब यहाँ पे आप इस नंबर को देखोगे तो, तो ये नंबर जो है वो कॉम्बिनेशन है टू और रूट फाइव का। ठीक है, यहाँ पे टू और रूट फाइव का सब्ट्रैक्शन दिया है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे प्रोसेस समझ लेंगे। इस तरीके का आपको हर एक क्वेश्चन के अंदर डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन दिया होगा और उसको आपको simplify करना है। ठीक है, और simplify करने के बाद अगर उस कॉम्बिनेशन के अंदर कोई एक भी irrational नंबर बच जाता है तो वो पूरा नंबर irrational नंबर के अंदर आएगा। ठीक है, तो इसको अगर हम simplify करें ना तो यहाँ पे टू एंड रूट फाइव जो दोनों नंबर है वो unlike नंबर है। ठीक है, जैसे हमने एल्जेब्रिक के अंदर पढ़ा था कि अगर आपको दिया है two x y plus three x y, अगर आपको इस तरीके से एडिशन दिया है तो यहाँ पे आप चेक करते थे कि वेरिएबल कौन सा है, एक्स एंड वाई, और यहाँ पे वेरिएबल कौन सा है, एक्स एंड वाई। फिर यहाँ पे एक्स की पावर कितनी है, वन, यहाँ पे एक्स की पावर कितनी है, वन, यहाँ पे वाई की पावर कितनी है, वन, और यहाँ पे वाई की पावर कितनी है, वन। तो दोनों दोनों जो टर्म्स है उसके अंदर वेरिएबल्स भी सेम है और दोनों वेरिएबल्स के ऊपर पावर भी सेम है। ठीक है, तो यहाँ पे दोनों टर्म्स कैसे हो जाते थे, लाइक टर्म्स होते थे, इसके लिए ये दोनों टर्म्स ऐड होके आंसर क्या आ जाता था, फाइव एक्स वाई। उसी तरीके से अगर आपको दूसरा इस तरीके से दिया है five x square y minus three x square y, ठीक है, तो यहाँ पे भी आप क्या करते थे, वेरिएबल्स चेक करते थे। तो इसके अंदर कौन कौन से वेरिएबल है, एक्स एंड वाई, इसके अंदर भी कौन से वेरिएबल है, एक्स एंड वाई, तो दोनों के अंदर सेम वेरिएबल्स है। दूसरी चीज पावर चेक करनी है, यहाँ पे एक्स की पावर कितनी है, टू, यहाँ पे एक्स की पावर कितनी है, टू, सेम पावर है, वाई की पावर वन, यहाँ पे वाई की पावर वन, अगेन पावर कैसी है, सेम। तो अगर वेरिएबल्स भी सेम है और दोनों के अंदर अगर पावर्स भी सेम है तो दोनों टर्म्स कैसे हो जाते थे, लाइक टर्म्स, और यहाँ पे सब्ट्रैक्शन हो जाता था five minus three two x square y. ठीक है, यहाँ पे फाइव एक्स स्क्वायर वाई थे, उसके अंदर से हमने तीन एक्स स्क्वायर वाई को माइनस कर दिया तो आंसर क्या आएगा, टू एक्स स्क्वायर वाई। ठीक है, इसी तरीके से अगर हम दूसरा क्वेश्चन देखें, आपको इस तरीके से अगर कोई क्वेश्चन दिया है five x square y cube minus three x square y, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता था, वेरिएबल्स अगर हम चेक करें तो इसके अंदर वेरिएबल कौन से है, एक्स एंड वाई, और यहाँ पे भी वेरिएबल कौन से है, एक्स एंड वाई। लेकिन यहाँ अगर यहाँ पे हम पावर चेक करें तो यहाँ पे एक्स की पावर है टू और यहाँ पे एक्स की पावर है टू, तो पावर दोनों जगह एक्स की सेम है, लेकिन वाई की यहाँ पे थ्री और यहाँ पे वन। तो यहाँ पे वेरिएबल्स तो सेम है लेकिन पावर डिफरेंट हो गई, उस वजह से ये दोनों ये दोनों टर्म्स जो है वो कैसे हो जाएंगे, unlike terms, और उसके बीच में सब्ट्रैक्शन नहीं हो पाएगा। ठीक है, अगर दो टर्म्स अनलाइक होते हैं तो उसके बीच में सब्ट्रैक्शन या तो फिर एडिशन, ठीक है, एडिशन या फिर सब्ट्रैक्शन पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे जो आपको टर्म्स दिए टू और रूट फाइव, तो वो दोनों नंबर्स भी कैसे होंगे, unlike terms, तो यहाँ पे उसका कुछ भी सिंप्लीफिकेशन नहीं हो सकता। यहाँ पे टू माइनस रूट फाइव का वही आंसर रहेगा। और अगर यहाँ टू माइनस रूट फाइव को आप देखोगे तो उसके अंदर रूट फाइव है वो irrational नंबर है, तो अगर एक भी नंबर irrational रह जाता है तो पूरा कॉम्बिनेशन कैसा हो जाता है, irrational हो जाता है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे it is irrational, it is irrational. Okay, तो फर्स्ट नंबर हमारा कैसा हो गया, irrational. अगर सेकंड नंबर देखें तो सेकंड नंबर आप देख पा रहे होंगे three plus root twenty three in the bracket, फिर आपको दिया है माइनस रूट ट्वेंटी थ्री। अब इसको अगर हमें simplify करना हो तो सबसे पहले हम ये ब्रैकेट रिमूव कर देते हैं, और अगर आपको स्टार्टिंग में ही ब्रैकेट दिया है तो आप उसको डायरेक्टली रिमूव कर सकते हो। तो यहाँ पे हम लिख देंगे three plus root twenty three minus root twenty three. अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये जो कॉम्बिनेशन है उसके अंदर सिंप्लीफिकेशन हो सकता है। ठीक है, ये जो प्लस रूट ट्वेंटी थ्री है वो इस माइनस रूट ट्वेंटी थ्री के साथ कट हो जाएगा, तो ये plus root twenty three minus root twenty three अगर कट हो जाता है तो बचता है यहाँ पे सिर्फ थ्री, और थ्री बचा उसके अंदर कोई भी irrational नंबर नहीं है। तो यहाँ पे हमने सिंप्लीफिकेशन किया, उसके बाद नंबर कैसा बच रहा है, रेशनल नंबर। तो हम यहाँ पे लिख देंगे it is a rational number. ठीक है, जो भी आपको यहाँ पे बड़ा नंबर दिया है उसको आपको simplify करना है, और अगर simplify करने के बाद अंदर कोई भी एक आध irrational नंबर बचता है तो पूरा नंबर, पूरा कॉम्बिनेशन है वो irrational हो जाता है। लेकिन यहाँ पे इस नंबर को जब हमने simplify किया तो इसके अंदर कोई भी irrational नंबर नहीं बचा, इसलिए यह नंबर कैसा हो जाएगा, रेशनल नंबर हो जाएगा। ठीक है, वैसे ही हम क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री आपको दिया है two root seven upon seven root seven. अब यहाँ पे इसको हम simplify करें तो ऊपर वाला रूट सेवन नीचे वाला रूट सेवन के साथ कट हो जाएगा, तो ये जो नंबर है वो बन जाएगा टू अपॉन सेवन, और इस नंबर के अंदर कोई भी irrational नंबर नहीं है तो ये नंबर भी कैसा हो जाएगा, रेशनल नंबर। तो यहाँ पे लिख देंगे it is a rational number, it is a rational number. यहाँ पे भी नंबर।
Okay, next question number four आपको दिया है वन अपॉन रूट टू। अब देखो यहाँ पे वन अपॉन रूट टू के अंदर कुछ भी simplify करने जैसा नहीं है, तो वन अपॉन रूट टू के अंदर कुछ simplify नहीं होगा, तो वन अपॉन रूट टू ही रहेगा। और इस नंबर के अंदर आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे आपको रूट टू दिया है, जो कि एक irrational नंबर है, ठीक है। तो कोई भी नंबर के अंदर अगर कोई एक irrational नंबर आ जाता है तो पूरा जो कॉम्बिनेशन होता है वो कैसा हो जाता है, irrational. तो यहाँ पे हम लिख देंगे इट इज irrational. Okay, ये वन अपॉन रूट टू कैसा हो जाएगा, irrational हो जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव आपको दिया है टू पाई। अब टू पाई सिर्फ एक ही टर्म है, तो उसके अंदर भी कोई भी सिंप्लीफिकेशन पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे कोई भी सिंप्लीफिकेशन नहीं होगा, तो ये टर्म है वो टू पाई ही रहेगा। और यहाँ पे आपको पता है कि पाई कैसा नंबर है, irrational नंबर। तो यहाँ पे अगर पाई irrational नंबर है तो उसकी वजह से ये पूरा टर्म भी कैसा हो जाएगा, irrational हो जाएगा। तो हम यहाँ पे लिख देंगे आंसर इट इज irrational, ठीक है। टू पाई भी कैसा हो जाएगा, irrational. तो इसी के साथ ही हमारा क्वेश्चन नंबर वन जो है वो खत्म हुआ। अब क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू आपको दिया है simplify फॉलोइंग expression. ओके, यहाँ पे आपको दिया है simplify फॉलोइंग expression. तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं थ्री प्लस रूट थ्री और यहाँ पे ब्रैकेट में दिया है टू प्लस रूट टू। अब देखो यहाँ पे इसको अगर समझने के लिए ट्राई करें तो यहाँ पे दो ब्रैकेट्स दिए, ये फर्स्ट ब्रैकेट दिया है और यहाँ पे आपको सेकंड ब्रैकेट दिया है, ठीक है। और दोनों ब्रैकेट के बीच में यहाँ पे कोई भी साइन नहीं है, उसका मतलब क्या हुआ कि ये फर्स्ट ब्रैकेट और सेकंड ब्रैकेट का मल्टीप्लिकेशन होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। अगर कहीं पे भी बीच में कोई साइन नहीं दिए उसका मतलब वहां पे आपको मल्टीप्लिकेशन करना है। तो यहाँ पे फर्स्ट ब्रैकेट और सेकंड ब्रैकेट दो चीजों का आपको मल्टीप्लिकेशन करना है, ठीक है। अब नेक्स्ट आप देखो ना, तो यहाँ पे फर्स्ट ब्रैकेट के अंदर दो टर्म्स है, थ्री प्लस रूट थ्री, ठीक है। ये फर्स्ट टर्म होगा और ये सेकंड टर्म होगा। वैसे ही सेकंड ब्रैकेट के अंदर भी आप देखो तो वहां पे भी दो टर्म्स है, इसको हम फर्स्ट टर्म बोलेंगे, फिर प्लस के बाद इसको हम सेकंड टर्म बोलेंगे, ठीक है। तो दोनों के अंदर दो दो टर्म्स है और उनका मल्टीप्लिकेशन करना है। तो इनका जो मल्टीप्लिकेशन है वो हमने एल्जेब्रिक में जैसे हम बाइनोमियल्स की मल्टीप्लिकेशन करते थे वैसे ही इसका मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, ठीक है। जैसे x plus y multiply two x minus three y, इसका मल्टीप्लिकेशन जिस तरीके से करते थे कि यहाँ पे फर्स्ट x का मल्टीप्लिकेशन टू एक्स के साथ होगा, फिर x का मल्टीप्लिकेशन थ्री वाई के साथ होगा, फिर यहाँ पे x का टर्न दोनों के साथ आ जाएगा, फिर y का टर्न होगा, ठीक है। तो y का टर्न फिर टू एक्स के साथ होगा और y का मल्टीप्लिकेशन फिर थ्री वाई के साथ होगा। इस तरीके से मल्टीप्लिकेशन इसके अंदर करना होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो कि कुछ आपको नंबर्स दिए और कुछ नंबर्स आपको रूट वाले दिए, तो उनका मल्टीप्लिकेशन किस तरीके से करना है वो हम यहाँ पे सीख लेते हैं। देखो यहाँ पे अगर थ्री मल्टीप्लाई टू आता है, ठीक है, तो ये चीज तो आपको आती है कि इसको किस तरीके से मल्टीप्लाई करना है, थ्री टू ज़ा सिक्स, इस तरीके से मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, ठीक है। लेकिन अगर नंबर के साथ कोई रूट वाला नंबर मल्टीप्लिकेशन में आता है तो इन दोनों को किस तरीके से मल्टीप्लाई करना है वो हम यहाँ पे देखते हैं। तो अगर नंबर रूट वाले नंबर के साथ मल्टीप्लाई में आता है तो हमें नंबर आगे लिख देना है और रूट वाला नंबर इस तरीके से पीछे, दोनों को ज्वाइन कर देना है, तो यहाँ पे इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ आपको याद रखनी है कि जो नंबर होता है उसको आगे रखना है, ठीक है। अगर आपको इस तरीके से भी दिया है रूट टू मल्टीप्लाई थ्री तो भी इसका आंसर थ्री रूट टू ही आएगा, ठीक है। यहाँ पे थ्री रूट टू था तो हमने थ्री रूट टू लिखा, तो यहाँ पे ये नहीं समझना है कि जो नंबर आगे उसको आगे रखना है। अगर रूट टू मल्टीप्लाई थ्री देते तो भी आपको थ्री को ही याद रखना, आगे रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको याद क्या रखना है कि जो रूट वाला नंबर है उसको पीछे रख देना है और जो सिंपल नंबर है उसको आगे रख देना है, तो उन दोनों का मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा, ठीक है। वैसे ही अगर दो रूट वाले नंबर आते हैं, जैसे root two, root three multiply root two, ठीक है, तो जैसे ही टू मल्टीप्लाई थ्री सिक्स हो जाता है तो यहाँ पे भी थ्री मल्टीप्लाई टू सिक्स हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे सिंपल नंबर था तो यहाँ पे आंसर में क्या आया, सिंपल नंबर आया, लेकिन यहाँ पे रूट वाले नंबर से तो यहाँ पे आंसर में रूट वाला नंबर आएगा, ठीक है। काफी ईजी है, root three multiply root two क्या हो जाएगा, रूट सिक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे ना एक दूसरा एक चीज आपको समझना है कि अगर आपको सेम नंबर दिए, ठीक है, यहाँ पे रूट में कैसे थे, डिफरेंट नंबर थे, जैसे यहाँ पे रूट थ्री है और यहाँ पे रूट टू है, तो दोनों नंबर्स कैसे हुए, डिफरेंट नंबर्स हुए। वैसे अगर आपको सेम नंबर देते हैं root three multiply root three, तो देखो यहाँ पे ना आप डायरेक्टली आंसर इस तरीके से थ्री लिख देना है, ठीक है। आपको क्या कर देना है, स्क्वायर रूट जो है उसको हटा देना है। अब ये क्यों होता है, देखो यहाँ पे अगर आप मल्टीप्लाई करते हो थ्री थ्री ज़ा क्या होना चाहिए, नाइन, फिर ये दोनों नंबर रूट में है तो ये नंबर भी कैसा आना चाहिए, रूट में आना चाहिए, लेकिन रूट नाइन है उसका आंसर तो थ्री हो जाता है क्योंकि नाइन का स्क्वायर रूट क्या होता है, थ्री। तो आप डायरेक्टली इस तरीके से भी आंसर लिख सकते हो कि रूट थ्री रूट थ्री, अगर सेम नंबर का मल्टीप्लीकेशन है तो सिर्फ रूट हटा हटा देना है और यहाँ पे वही नंबर लिख देना है, ठीक है। सपोज कि आपको root two multiply root two दिया है तो यहाँ पे डायरेक्टली आंसर क्या लिख देना है, टू लिख देना है। अगर यहाँ पे आप रूट फोर लिखोगे तो आपका एक स्टेप ज्यादा हो जाएगा, ठीक है, कि टू टू ज़ा फोर, फिर उसको रूट में लिखोगे तो फोर का स्क्वायर रूट फिर क्या बन जाता है, टू बन जाते हैं। तो आपको यहाँ पे रूट फोर लिखने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली आप टू भी लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज आपको याद रखनी है कि अगर सेम नंबर रूट वाले हैं और उसका मल्टीप्लीकेशन आता है तो हमें क्या करना है, सिर्फ रूट हटा देना है, ओके। और अगर डिफरेंट नंबर आता है तो उनका मल्टीप्लिकेशन करना है और मल्टीप्लिकेशन का जो भी आंसर आता है उसको भी हमें रूट के अंदर रखना है, ओके। तो यहाँ पे इतने रूल समझने के बाद हम इसको मल्टीप्लिकेशन इजीली से कर सकते हैं। तो यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन करें तो सबसे पहले क्या होगा, थ्री का टर्न आएगा, ठीक है। थ्री सबसे पहले टू के साथ मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे थ्री टू ज़ा बन जाएगा सिक्स। फिर क्या होगा, टू का टर्न कंप्लीट हो गया तो फिर अब रूट टू का टर्न आएगा, थ्री मल्टीप्लाई होगा रूट टू से तो बन जाएगा थ्री रूट टू। और साइन कौन सी रखेंगे तो प्लस, और ये भी प्लस, प्लस प्लस क्या होगा, प्लस। तो यहाँ पे six plus three root two इतना करेंगे तो थ्री जो है उसका टर्न खत्म हो गया क्योंकि वो इन दोनों नंबर्स के साथ मल्टीप्लाई हो चुका है, टू के साथ भी मल्टीप्लाई हो चुका, रूट टू के साथ भी मल्टीप्लाई हो चुका। अब रूट थ्री का टर्न आएगा, ठीक है। सबसे पहले रूट थ्री मल्टीप्लाई होगा टू के साथ तो बन जाएगा टू रूट थ्री प्लस प्लस यहाँ पे साइन आएगी प्लस की, फिर ये रूट थ्री मल्टीप्लाई होगा रूट टू से, तो root two multiply root three हो जाएगा रूट सिक्स, ये प्लस ये प्लस, तो ये इसकी साइन भी प्लस आएगी, ठीक है। अब नेक्स्ट यहाँ पे समझना है कि यहाँ से इसका सिंप्लीफिकेशन किस तरीके से करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम like terms के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं, ठीक है। देखो एक होते हैं नंबर वाले टर्म्स, ठीक है, और दूसरे होते हैं रूट वाले टर्म्स। अब देखो जो नंबर वाले टर्म्स होते हैं ना, वो नंबर्स वाले टर्म्स के like terms होंगे, ठीक है। जैसे आपको अगर दिया है टू प्लस थ्री, तो दोनों सिंपल नंबर्स है, तो एक दूसरे के like terms होंगे, दोनों ऐड हो जाएंगे और क्या बन जाएगा, फाइव बन जाएगा। लेकिन अगर आपको एक नंबर दिया है और दूसरा अगर आपको रूट दिया है, तो वो दोनों नंबर, वो दोनों टर्म्स हो जाएंगे unlike terms और एक दूसरे के साथ ऐड नहीं हो सकते, ठीक है। तो क्या पता चला कि नंबर वाले टर्म्स और रूट वाले टर्म्स एक दूसरे के unlike terms होते हैं, ठीक है। जैसे हमने एल्जेब्रिक expression में पढ़ा था कि एक नंबर्स होते हैं और एक वेरिएबल होते हैं, ठीक है। तो अगर नंबर में से मैं अगर टू लेता हूँ और वेरिएबल में से एक्स लेता हूँ, तो टू प्लस एक्स दोनों unlike terms हो जाएंगे और दोनों एक दूसरे के साथ ऐड नहीं हो सकते। वैसे ही नंबर वाला और रूट वाला टर्म एक दूसरे के unlike terms हो जाएंगे और दोनों एक दूसरे के साथ ऐड नहीं होंगे, तो इसका सिंप्लीफिकेशन आगे कुछ नहीं होगा, इतना ही रहेगा, ठीक है। अब देखते हैं कि रूट वाले टर्म्स एक दूसरे के साथ किस तरीके से डील करते हैं। तो वेरिएबल्स में पता है कि वेरिएबल्स का मैं एक वेरिएबल लेता हूँ एक्स और अगर दूसरा वेरिएबल लेता हूँ वाई, और दोनों को मैं अगर ऐड करना चाहूँ तो ये दोनों टर्म्स कैसे हो जाएंगे, unlike terms हो जाएंगे, ये दोनों टर्म्स एक दूसरे के साथ ऐड नहीं हो पाएंगे। वैसे ही अगर डिफरेंट डिफरेंट वेरिएबल्स है तो वो एक दूसरे के साथ ऐड नहीं होते, वैसे ही roots भी अगर डिफरेंट डिफरेंट है तो वो एक दूसरे के साथ ऐड नहीं हो पाएंगे, ठीक है। जैसे अगर देखो यहाँ पे एग्जांपल लेते हैं, एक, एक आपको दिया है रूट टू और दूसरा आपको दिया है रूट थ्री, तो इन दोनों roots को आप देखोगे तो दोनों roots कैसे है, डिफरेंट, ये रूट टू है और ये रूट थ्री है, तो ये दोनों एक दूसरे के साथ ऐड नहीं होंगे, ठीक है। यहाँ पे रूट फाइव नहीं कर देना है क्योंकि ये दोनों unlike terms है, तो दोनों एक दूसरे के साथ ऐड नहीं हो सकते, ठीक है। ये चीज आपको खास याद रखनी है कि रूट टू और रूट थ्री एक दूसरे के साथ ऐड नहीं होंगे, या फिर सिंपल ऐसे याद रख सकते हो कि जैसे डिफरेंट वेरिएबल एक दूसरे के साथ ऐड नहीं हो सकते, वैसे ही डिफरेंट रूट वाले नंबर्स भी एक दूसरे के साथ ऐड नहीं हो सकते, ठीक है। वैसे ही अगर वेरिएबल में आपको सेम वेरिएबल देते हैं, जैसे अगर आपको x और दूसरा वेरिएबल भी x, अगर x प्लस एक्स दिया है तो आप क्या लिखते थे, टू एक्स, ठीक है, एक x और ये दूसरा x, तो क्या हो जाता था टू एक्स। वैसे ही अगर रूट के अंदर आपको सेम roots दिए, जैसे कि आपको दिया है root two plus root two, ठीक है, सेम roots देते हैं तब वो बन जाता है like terms और ये, ये दो, एक दूसरे के साथ ऐड हो सकते हैं। और इसका आंसर क्या होगा, एक रूट टू और यहाँ पे दूसरा रूट टू, तो इसका आंसर हो जाएगा टू रूट टू, ठीक है। तो इस तरीके से इस तरीके से दोनों चीजों को आप एक दूसरे के साथ कंपेयर करके आप डिसाइड कर सकते हो कि कौन से like terms होंगे और कौन से unlike terms होंगे। सिंपल आपको बताऊँ तो आपको इस तरीके से याद रखना है कि जो सेम roots होंगे वो एक दूसरे के like terms होंगे और वो एक दूसरे के साथ ऐड या फिर माइनस हो सकते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे अगर आपको इसको simplify करना है तो आपको क्या करना होगा, like terms find करने होंगे। अब like terms कैसे फाइंड करते हैं वो यहाँ पे देखते हैं, यहाँ से जो भी सीखा यहाँ पे थोड़ा अप्लाई करते हैं तो आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से क्वेश्चन सोल्व करने होते हैं। देखो यहाँ पे आपको नंबर दिया है सिक्स, यहाँ पे सिक्स मतलब क्या होगा, अकेला नंबर। अब नंबर किसका like terms होता है, सिर्फ नंबर का। तो यहाँ पे आप देखोगे तो कोई भी आपको अकेला नंबर नहीं दिखेगा, तो ये जो नंबर है सिक्स वो किसी के भी साथ ऐड या फिर माइनस नहीं हो सकता। तो दूसरा नंबर देखते हैं, दूसरा नंबर आपको, आपको क्या दिया है, थ्री रूट टू। अब इसको देखना है रूट टू है, ठीक है, तो रूट टू वाला नंबर है वो रूट टू वाले नंबर के साथ ही ऐड होगा, ठीक है, ऐड या फिर माइनस हो सकता है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो कोई भी नंबर ऐसा नहीं है जो रूट टू वाला हो, ठीक है, तो ये भी किसी के साथ ऐड या फिर माइनस नहीं होगा। फिर नंबर आता है टू रूट थ्री, तो ये भी रूट वाला नंबर है और रूट इसका क्या है, रूट थ्री, तो यहाँ ये नंबर जो है वो रूट थ्री वाले नंबर्स के साथ ही ऐड या तो माइनस होगा। और यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि कोई भी नंबर रूट थ्री वाला नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिया है रूट सिक्स, तो कोई भी रूट सिक्स वाला नंबर भी नहीं है, तो ये भी किसी के साथ प्लस या तो फिर माइनस नहीं होंगे। तो यहाँ से आपको क्या पता चलता है कि इसके अंदर जो चार टर्म्स है, एक दो तीन चार, चारों के चार टर्म्स कैसे है, unlike terms, क्योंकि चारों के चार unlike terms है तो वो एक दूसरे के साथ ऐड नहीं हो पाएंगे, ठीक है, ऐड या फिर माइनस नहीं हो पाएंगे। तो इसका आगे कुछ भी सिंप्लीफिकेशन नहीं होगा, यही उसका आंसर रहेगा, ओके। अब यहाँ पे देखो एक नंबर वाला टर्म है तो ऑब्वियसली रूट वाले टर्म्स तो उसके like terms नहीं होंगे। फिर ये तीनों रूट वाले टर्म्स है, लेकिन इसमें क्या प्रॉब्लम हुआ कि तीनों के जो roots है वो डिफरेंट डिफरेंट है। जैसे इसके पास रूट टू है, इसके पास रूट थ्री है और इसके पास रूट सिक्स है, तो अगर डिफरेंट डिफरेंट roots है वो तो एक दूसरे के साथ ऐड नहीं हो पाएंगे। जैसे यहाँ पे अगर डिफरेंट डिफरेंट वेरिएबल्स आ जाते हैं, जैसे x plus y plus three z, ठीक है, यहाँ वेरिएबल एक्स है, यहाँ पे वेरिएबल वाई है, यहाँ पे वेरिएबल जेड है, तो डिफरेंट डिफरेंट वेरिएबल्स आ जाते हैं तो एक दूसरे के साथ ऐड नहीं हो पाते। वैसे ही डिफरेंट डिफरेंट roots आ जाते तो एक दूसरे के साथ ऐड नहीं हो पाते। अगर यहाँ पे रूट टू होता तो ये दोनों टर्म्स एक दूसरे के साथ ऐड हो जाते, ठीक है। अब देखते हैं हम question number two. Question number two आपको दिया है three plus root three, three minus root three, three plus root three and three minus root three. अब यहाँ पे भी मल्टीप्लिकेशन इसी तरीके से आप कर सकते हो, ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे, ठीक है। हमने एक आइडेंटिटी पढ़ी थी इस तरीके से, अगर आपको दिया है x minus Y और x plus Y, तो इसका आंसर क्या हो जाता है, x square minus y square. तो यहाँ पे आप इस नंबर्स को देखोगे तो आपको इसी तरीके की आइडेंटिटी दिखेगी। देखो यहाँ आपको दिया है three plus root three, three minus root three, तो ये वही आइडेंटिटी इसके अंदर अप्लाई होगी, x plus y x minus y, तो यहाँ पे हो जाएगा x का स्क्वायर माइनस वाई का स्क्वायर। एक्स मतलब यहाँ पे एक्स की जगह पे क्या आ गया थ्री, तो यहाँ एक्स का स्क्वायर मतलब क्या हो जाएगा थ्री का स्क्वायर, और यहाँ पे वाई की जगह पे क्या आ गया रूट थ्री, तो यहाँ पे वाई का स्क्वायर मतलब रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैं ये वाली चीज़ तो पता है, ठीक है, कि थ्री का स्क्वायर क्या होता है नाइन, लेकिन रूट वाले नंबर्स का जब भी आप स्क्वायर करो तब आपको क्या करना है, सिर्फ रूट रिमूव कर देना है, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा कि रूट और स्क्वायर एक दूसरे के साथ कट हो जाते हैं, तो रूट और स्क्वायर एक दूसरे के साथ कट होगा तो बचेगा क्या थ्री। तो इस तरीके से याद रखना है, या फिर आप ऐसा भी याद रख सकते हो कि जब भी रूट वाले नंबर्स का स्क्वायर होता है तो नंबर ही उसका आंसर हो जाएगा, सिर्फ रूट उसका जो है वो रिमूव हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बचा नाइन माइनस थ्री, तो इसका आंसर आ जाएगा सिक्स। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं question number three. Question number three आपको दिया है root five plus root two का स्क्वायर। अब देखो यहाँ पे जो है वो भी आइडेंटिटी पे डिपेंड करेगा, ठीक है। आइडेंटिटी कौन सी डिपेंड कर, यहाँ पे लगेगी x प्लस वाई का होल स्क्वायर, और यहाँ पे उसका एक्सपेंशन क्या आता था, हमने क्लास एट में भी इसका पढ़ा हुआ है, इसका एक्सपेंशन होता है x square plus two x y plus y square. तो यही आइडेंटिटी अप्लाई करके आपको ये वाला क्वेश्चन करना है, ठीक है। अगर आपको ये मल्टीप्लीकेशन यूज करके करना है तो आप इस तरीके से भी कर सकते हो, root five plus root two multiply में root five plus root two, ठीक है। यहाँ पे स्क्वायर का मतलब क्या होगा कि ये वाली चीज़ है उसको दो बार लिख देना है, तो इसको इस तरीके से लिख के आप मल्टीप्लाई करोगे तो भी आपका आंसर आ जाएगा, या फिर इसके हम इसको इसके ऊपर हम आइडेंटिटी अप्लाई कर देंगे, ठीक है। आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे तो सबसे पहले क्या आता है एक्स का स्क्वायर, तो यहाँ पे जो नंबर होता है वो बन जाएगा एक्स, तो हमारा एक्स बन जाएगा रूट फाइव, तो यहाँ पे हम लिख देंगे रूट फाइव का स्क्वायर। फिर टर्म क्या आता है टू एक्स वाई, मतलब कि टू आएगा, x मतलब ये फर्स्ट टर्म मतलब रूट फाइव लिख देंगे, और y मतलब सेकेंड टर्म तो रूट टू लिख देंगे, ठीक है। Two x y, two x y का मतलब क्या होता है कि टू की जगह पे आपको टू लिखना है, x मतलब जो फर्स्ट टर्म है वो, और y मतलब जो सेकेंड टर्म है वो लिख देना है। तो यहाँ पे फर्स्ट टर्म था रूट फाइव और सेकेंड टर्म था रूट टू, वो हमने लिख देना है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्या आता है y का स्क्वायर, तो y मतलब सेकेंड टर्म का स्क्वायर, तो सेकेंड टर्म आपको दिया है रूट टू, तो यहाँ पे आ जाएगा रूट टू का स्क्वायर, ठीक है। इस तरीके से आपको आइडेंटिटी लिख देनी है। यहाँ पे आपको ये गलती नहीं करनी है कि root five plus root two का स्क्वायर किया है दिया है आपको, तो आप सिर्फ रूट फाइव का स्क्वायर और रूट टू का स्क्वायर, सिर्फ दो चीजें ही नहीं लिखनी है, ठीक है। यहाँ पे ऑलवेज जो मिडल वाला टर्म है वो कंपलसरीली आता है, तो इस चीज को आपको भूल नहीं जाना है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे रूट फाइव का स्क्वायर, तो जैसे हमने यहाँ पे डिस्कस किया था वैसे ही जब भी रूट वाले नंबर का स्क्वायर आता है तो सिर्फ रूट हटा देना है, तो यहाँ पे बन जाएगा फाइव, और यहाँ पे अगर मल्टीप्लिकेशन करें तो नंबर वाले टर्म्स नंबर वाले टर्म्स के साथ मल्टीप्लाई होते हैं, तो नंबर वाला सिर्फ एक ही टर्म है टू, और दूसरा कोई भी सिर्फ नंबर वाला टर्म नहीं है, तो यहाँ पे टू रहेगा टू और रूट वाले टर्म्स रूट वाले टर्म्स के साथ मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो यहाँ पे रूट फाइव और रूट टू मल्टीप्लाई हो गया, फाइव टू जा बन जाता है टेन, और ये दोनों रूट में थे तो ये भी रहेगा रूट के अंदर, तो टू रूट टेन बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे टू का स्क्वायर क्या बन जाएगा, रूट टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा टू, ठीक है। यहाँ पे स्क्वायर रूट रिमूव हो जाएगा, स्क्वायर रूट और स्क्वायर एक दूसरे के साथ कट हो जाएंगे, तो यहाँ पे बन जाएगा टू। अब देखो यहाँ पे तीन टर्म्स बन रहे हैं, एक दो और तीन, तीन टर्म्स बने, उसमें से like terms हम देखें तो नंबर वाले टर्म्स, तो नंबर वाला टर्म फाइव नंबर वाला टर्म है सिर्फ नंबर, और यहाँ पे टू देखो तो वो भी सिर्फ नंबर है, तो वो एक दूसरे के लाइक like terms होंगे और एक दूसरे के साथ ऐड हो जाएंगे, तो फाइव प्लस टू हो जाएगा सेवन, और यहाँ पे रूट वाला टर्म एक ही बचेगा, वो रहेगा टू रूट टेन। तो इस तरीके से इसका सिंप्लीफिकेशन हो जाएगा, ठीक है। ये दोनों नंबर्स एक दूसरे के साथ ऐड होंगे और ये नंबर है और रूट वाला है तो वो किसी के साथ ऐड नहीं होगा और वो अकेला बचेगा, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। अब देखो यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन होगा कि ये रूट फाइव है और ये रूट टेन है, तो दोनों एक दूसरे के साथ मल्टीप्लाई क्यों है, दोनों तो unlike terms होंगे। लेकिन यहाँ पे आपको ये चीज़ याद रखनी है कि मल्टीप्लिकेशन जब हम करते हैं तब हमें ये नहीं देखना होता कि वो लाइक टर्म्स है या unlike terms है, ठीक है। लाइक और अनलाइक वाला जो कॉन्सेप्ट है, ठीक है, लाइक और अनलाइक वाला जो कॉन्सेप्ट है वो प्लस और माइनस के लिए एप्लीकेबल होता है, ठीक है। अगर आपको ऐसा दिया है कि root five plus root two, तो ये दोनों टर्म्स एक दूसरे के साथ ऐड नहीं हो सकते क्योंकि ये दोनों टर्म्स कैसे है, unlike terms है, तो यहाँ पे इसका आंसर कुछ भी नहीं आएगा, वही आंसर रहेगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको ऐसा दिया है root five multiply root two, तो मल्टीप्लीकेशन में हमें लाइक अनलाइक नहीं देखना होता है, इसका मल्टीप्लीकेशन हो जाता है रूट टेन। तो ये एक चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं question number four. Question number four आपको दिया है root five minus root two and root five plus root two, ठीक है। यहाँ पे भी क्वेश्चन देखोगे तो एकदम सिमिलर क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू जैसा, ठीक है। यहाँ पे भी आइडेंटिटी होगी x minus y x plus y, ठीक है, यही आइडेंटिटी उसके अंदर लगेगी, तो x square minus y square इसका आंसर होगा। x मतलब हो जाएगा रूट फाइव का स्क्वायर और y मतलब हो जाएगा रूट टू का स्क्वायर और बीच में क्या आएगा, माइनस आएगा, ठीक है। यहाँ पे एक चीज आपको याद रखनी है कि x minus y x plus y हो या फिर प्लस वाला टर्म आगे भी हो तो भी उसका answer x square minus y square ही आता है, ठीक है। बीच में ऑलवेज क्या आएगा, माइनस आएगा, तो यहाँ पे बीच में हमने क्या लिखा, माइनस। फिर रूट फाइव का स्क्वायर हो जाएगा फाइव, ठीक है, जैसे मैंने एक्सप्लेन किया कि सिर्फ रूट निकल जाएगा और यहाँ पे रूट टू का स्क्वायर करें तो रूट निकल जाएगा तो बन जाएगा टू, तो यहाँ पे फाइव माइनस टू का आंसर आपको आता ही है थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर क्या होगा, थ्री। तो यहाँ पे हमारे सारे क्वेश्चंस खत्म होते हैं और इसी के साथ हमारे एक्सरसाइज नंबर 1.5 के क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू भी खत्म होता है।
Okay, that's it for today students. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना, और यहाँ पे स्क्रीन पे आपको मेरी फोटो दिख रही होगी जिस पे क्लिक करके आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और स्क्रीन पे दूसरे दिखाए गए वीडियोस है जिसमें से आप इस चैप्टर के रिलेटेड कुछ बुक के क्वेश्चंस और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी देख सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।